A very good morning to all B Ed students, learners, teachers, well wishers and motivators. आज की इस वीडियो में हम बीएड सेकेंड ईयर के पेपर नंबर थर्ड, जो कि टोटल नाइन्थ नंबर पेपर है, फर्स्ट और सेकंड की अगर सीरीज लगातार जारी रखें तो लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम के इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे इस YouTube channel Let's Online Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही इस YouTube channel को सब्सक्राइब करें। और हमारा जो टारगेट है कि ज़्यादा से ज़्यादा बीएड के बच्चों को इस चैनल के माध्यम से इन वीडियो में अध्ययन करवा सकें या उन्हें जो चीज़ें छूट जाती हैं, किन्हीं कारणों से रह जाती हैं, उनके बारे में ज्ञान दे पाएँ। अधिकतर बच्चे बीएड तो करते हैं लेकिन उनकी अच्छी परसेंटेज नहीं बन पाती। इसके पीछे मेन बात यही होती है कि वो जिस ढंग से उनको तैयारी करनी चाहिए उस तरीके से वो अक्सर तैयारी नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे ही कुछ बिंदुओं और सुझावों को ध्यान में रखते हुए हमने बीएड पर ये वीडियो बनानी शुरू की है। अब तक इस संबंध में हमने बीएड के पाठ्यक्रम, प्रश्न पत्र, बीएड की फाइलें, बीएड फर्स्ट ईयर के पेपर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और अब बीएड सेकंड ईयर के तीसरे पेपर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में वीडियो बना रहे हैं। आप इन वीडियो को व्हाट्सएप या किसी अन्य माध्यम से शेयर करके बाकी जो आपके बीएड के कुलीग्स हैं, सहपाठी हैं, उनको भी आप बता सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बीएड के विद्यार्थी इन वीडियो के माध्यम से हमसे जुड़ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को इस चीज़ का फ़ायदा प्राप्त हो सके। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। पेपर नंबर नाइन्थ बीएड का third paper, language across the curriculum. B Ed second year में एक बात विशेष है कि पेपर के घंटे तो तीन ही हैं लेकिन मार्क्स जो हैं वो चालीस हैं। बीएड फर्स्ट ईयर में जहां अस्सी नंबर का पेपर होता था, बीएड सेकंड ईयर में वो चालीस नंबर का पेपर होगा। यानी कि प्रत्येक जो सोलह नंबर का क्वेश्चन था वो अब आठ नंबर का हो गया है। चार चार नंबर के जो फर्स्ट कंपलसरी क्वेश्चन छोटे शॉर्ट आंसर टाइप पूछे जाते थे वो अब चार की बजाय दो नंबर के हो गए हैं। यानी कि आपको वही चार यूनिट पढ़नी है, उतना ही लिखना है, सिर्फ और सिर्फ नंबर कम कर दिए गए हैं। तो फर्स्ट पेपर में नौ क्वेश्चन होंगे जिसमें से आपको फाइनल एग्जाम में पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे। प्रश्न नंबर एक कंपलसरी होगा जिसमें जो कि आठ नंबर का होगा और उसमें शॉर्ट आंसर टाइप के चार क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक के दो नंबर होंगे, यानी कि चार और चार मल्टीप्लाई टू एट नंबर के चार क्वेश्चन होंगे। इसके बाद जो आगे का पेपर होगा उसमें प्रत्येक यूनिट में से दो बड़े क्वेश्चन लिए जाएंगे और यूनिट वाइज ये दिया होगा, जैसे यूनिट वन में क्वेश्चन नंबर टू एंड थ्री, तो इन दोनों में से आपको एक क्वेश्चन करना होगा। अगर यूनिट कोई भी एक यूनिट में से आप एक की बजाय दो प्रश्न कर देते हैं तो आपने जो पहला प्रश्न लिखा हुआ है वही चेक होगा, दूसरा प्रश्न आपका क्रॉस कर दिया जाएगा। ठीक इसी तरह उसके बाद यूनिट नंबर सेकंड में क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर, हाँ फोर और फाइव, तो इस तरह आपके टोटल नौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इन बड़े प्रश्नों का जो अंक होंगे वो आठ नंबर हो गया और सभी अंकों सभी प्रश्नों के अंक समान होंगे। यूनिट फर्स्ट जो कि नेचर ऑफ लैंग्वेज से जुड़ी हुई है, इस यूनिट में आपको चार टॉपिक दिए गए हैं, rule govern system and language. तो इस चारों टॉपिक में से आप अगर ये दो टॉपिक, इन दोनों टॉपिकों को मिला करके प्रश्न पूछ लिया जाता है, relationship of language and society, identity, power and discrimination. ठीक इसी तरह जो दूसरा बड़ा प्रश्न है वो लैंग्वेज के संबंध में different status of Indian language classroom, इस बिंदु को लेकर के पूछा जाता है। तो अगर आप ये दो प्रश्न प्राथमिकता के रूप में तैयार कर लेते हैं तो इसमें आपका एक प्रश्न हर हालात में आ जाएगा और कभी कभार ये दोनों ही बड़े प्रश्न के रूप में पूछ लिए जाते हैं। फिर भी एक बार आपको ये जो टॉपिक है ये भी ज़रूर पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि चार नंबर का प्रश्न जो है वो इसमें से पूछ लिया जाए। तो आपको मोटे रूप में फर्स्ट, सेकंड पॉइंट और यह थर्ड पॉइंट है, इनको इस रूप में बड़े प्रश्न के रूप में जरूर याद करना है। यूनिट नंबर टू में लैंग्वेज डेवलपमेंट के बारे में बात की गई है। तो इस यूनिट में अगर आप डेवलप इन दोनों बिंदुओं को मिला करके याद करते हैं तो यहाँ एक बड़ा प्रश्न जो है वो पूछ लिया जाता है। जैसे development of four language skill, तो इन बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए आप एक बड़ा प्रश्न जरूर तैयार करें। अगर दूसरे बड़े प्रश्न की आप बात करते हैं तो developing reading and writing skill in children, बच्चों में पढ़ने और लिखने के कौशल को विकास के संबंधित है। तो इसमें ये जैसे emergent literacy, reading and learning, early literacy process of transition, early language education, focus on learning in primary and grades. तो इन बिंदुओं को लेकर के एक जो बड़ा प्रश्न है वो अक्सर पूछ लिया जाता है। तो यहाँ आपको इन दोनों बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए एक बड़ा प्रश्न और फिर इसी का कोई पार्ट इस तीसरे बिंदु के साथ जोड़ करके एक जो बड़ा प्रश्न है वो पूछ लिया जाता है। यहाँ भाषा विकास आपने जो टीचिंग सब्जेक्ट है, अगर हिंदी है, इंग्लिश है, तो वहाँ आपने कौशल के बारे में पढ़ा होगा। चार जो कौशल हैं, श्रवण कौशल जो कि सुनने से जुड़ा हुआ है, मौखिक अभिव्यक्ति कौशल जो कि बोलने से जुड़ा हुआ है, पठन कौशल जो कि पठन या वाचन कौशल जो कि पढ़ने से जुड़ा हुआ है, और सबसे अंतिम लेखन कौशल जो कि भाषा को लिखने से जुड़ा हुआ है। तो अगर आप वो कौशल वहाँ अच्छे से पढ़ लेते हैं तो उन्हीं के बेस पर यहाँ ये चीज़ें जैसे developing reading and writing skill in children, बच्चों में पठन और लेखन कौशल को किस रूप में विकास किया जाता है, तो बहुत सी ची सी चीज़ें आपके वहाँ आधार के रूप में क्लियर हो जाती हैं और यहाँ इन चीज़ों को याद करना आपके लिए बहुत ही आसान हो जाता है। थर्ड यूनिट की अगर हम बात करें तो इसमें लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम, अब इसमें पूरे पाठ्यक्रम में भाषा के बारे में जो बिंदु होती है, तो इसमें अगर आप function of language in the classroom outside the classroom, भाषा के जो एक तरह से फंक्शन है जो कि क्लासरूम में और क्लासरूम के बाहर, language in education and curriculum, भाषा जो है वो शिक्षा और पाठ्यक्रम में किस रूप में है, learning language and learning through language, भाषा से सीखना और के रूप में यहाँ इन्होंने ये बिंदु पे चर्चा की है। चिल्ड्रन बैकग्राउंड, बच्चों का जो एक तरह से बैकग्राउंड है जो कि वो एक तरह से पहले कुछ भाषा परिवार या अपने अनुभव से सीख चुके होते हैं। ठीक इसी तरह स्कूल एक्सपीरियंस, विद्यालय के अनुभव से, preparing school for children the social diversity, सामाजिक विभिन्नता जो होती है, विविधता जो होती है, उस रूप में स्कूल किस तरह बच्चों को एक तरह से तैयारी होती है, करवाई जाती है के संबंध में। तो यहाँ अगर आप इन बिंदुओं को देखें तो कोई इतने बड़े मुश्किल बिंदु नहीं हैं, व्यवहारिक से बिंदु हैं और एक दो बार पढ़ने में ये आपको अच्छे से समझ आ जाती हैं। मतलब वो पार्ट जिसको लिखने के लिए आपको पॉइंट टू पॉइंट लिखने की इतनी अधिक आवश्यकता नहीं रहती, बल्कि आप चीज़ों को रटने की बजाय अगर अपनी समझ विकसित करते हैं तो इस यूनिट में आपको बहुत ही अच्छे अंक आराम से प्राप्त हो सकते हैं और यहाँ आप प्रश्नों को बहुत ही अच्छे ढंग से लिख सकते हैं। तो अगर यहाँ बड़े प्रश्नों की अगर हम बात करते हैं तो function of language in classroom, तो ये जो पहला बिंदु है यहाँ बड़ा प्रश्न जो है वो इस रूप में बनाया जा सकता है। ठीक इसी तरह कभी कभार ये जो दोनों बिंदु हैं, इन दोनों बिंदुओं को मिला करके भी एक बड़ा प्रश्न जो है वो तैयार कर लिया जाता है, क्योंकि यहाँ जो इस यूनिट में जो टॉपिक दिए हुए हैं वो एक तरह से सामान्य से व्यवहारिक से टॉपिक हैं। तो इन टॉपिक को थोड़ा सा कई बार जैसे वो एक आलोचनात्मक रूप में पूछ लिया जाता है, उस तरह पूछ लिया जाता है, जैसा कि हमने मास्टर डिग्री में या बीए में भी बहुत से प्रश्न ऐसे आ जाते हैं। तो प्रश्न का उत्तर देने से पहले आप प्रश्न को अच्छे से पढ़ लें और उसके जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उनको थोड़ा सा एक बार टिक कर लें और दिमाग में एक स्केच तैयार कर लें कि किस तरह आप इस प्रश्न का बहुत ही अच्छे ढंग से और एक अच्छी योजना बना करके आप इसका उत्तर दे सकते हैं। और इस चीज़ के लिए आगे जब हम लास्ट ईयर के प्रश्न पत्रों के बारे में अध्ययन करेंगे तो वहाँ इन चीज़ों के बारे में हम और ही ज़्यादा बढ़िया तरीके से बात कर पाएंगे। अक्सर विद्यार्थी क्या होता है कि फाइनल एग्ज़ाम में जब वो बैठे होते हैं तो बस वो प्रश्न देखते हैं और उसको ढंग से पढ़े बिना जो दिमाग में आता है वो वहाँ ज्ञान अपना उड़ेलने का प्रयास करते हैं, जबकि ऐसी परिस्थिति जो है वो सही नहीं होती। पहले प्रश्न को अच्छे से समझें और उसके बाद उस चीज़ पे आप पूरा फोकस बना करके लिखें जो चीज़ उसमें पूछी गई है। ठीक इसी तरह इसमें child children background and school experience, तो इन बिंदुओं पर भी एक जो प्रश्न है वो ज़्यादा पूछ लिया जाता है, क्योंकि बच्चा जो है वो स्कूल में शिक्षा ग्रहण करने आता है, नए नए एक्सपीरियंस, नई नई चीज़ें, नए नए अनुभव ग्रहण करने आता है। तो यहाँ भी एक बड़ा प्रश्न जो है वो इस रूप में पूछा जा सकता है।
बीएड सेकेंड ईयर में आपके दो जो टीचिंग प्रैक्टिस की फाइलें हैं उन पर आपको फाइनल लेसन प्लान तैयार करना होगा। इस फाइनल लेसन प्लान के लिए यूनिवर्सिटी की तरफ से एक्सटर्नल के रूप एग्जामिनर के रूप में एक टीम आएगी। उस टीम में जो सदस्य होंगे वो आपको पढ़ाते हुए आपको ऑब्जर्व करेंगे और उसके बेस पे आपको नंबर देंगे। तो ऐसी कंडीशन में अगर आप अपने लेसन को बहुत बढ़िया और अच्छे तरीके से तैयार कर लेते हैं तो आप वहाँ उस टीम से बहुत अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ 100-100 नंबर के दो सब्जेक्ट के यानी टोटल 200 नंबर की आपकी टीचिंग प्रैक्टिस होगी। इस टीचिंग प्रैक्टिस में आप 160 या 150 नंबर जो है वो आराम से ले सकते हैं। आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। इस संबंध में आगे हम एक फाइनल टीचिंग प्रैक्टिस या फाइनल लेसन प्लान के नाम से एक वीडियो तैयार करेंगे, तो आप वो वीडियो भी ज़रूर देख लें। बीएड के कंप्लीट सिलेबस और पेपर के बारे में हमने एक वीडियो का निर्माण किया था, तो आप इस वीडियो को भी एक बार ज़रूर देख लें, क्योंकि इससे आपको सब्जेक्ट के बारे में सही ज्ञान प्राप्त होगा। आप कोई भी हमारी वीडियो देख रहे हो तो इस वीडियो के दौरान आपको हमारे इस चैनल का एक लोगो दिखेगा। इस पे जैसे ही कर्सर आएगा तो सब्सक्राइबर का बटन एक्टिवेट हो जाएगा और इस पे क्लिक करते ही आपकी वीडियो भी चलती रहेगी और आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकोगे। तो आप अपने सभी बीएड के सहपाठियों को इस चैनल को, वीडियो के लिंक को व्हाट्सएप या किसी अन्य माध्यम से शेयर करके बताएं और ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बीएड के विद्यार्थी हमसे जुड़ सकें। अगर आप हमारे इस चैनल को ऐड करने में अगर आपको कोई परेशानी आ रही है तो आप हमें व्हाट्सएप पे या टेलीग्राम पे और यूट्यूब पे, इन सभी से जुड़ने के लिए आप हमारे इस number nine three double five six nine five seven five three number पे कांटेक्ट कर सकती हैं। इससे संबंधित हमारे जो प्रश्न हैं वो आपको तुरंत इससे ऐड करने के लिए प्रक्रिया में जोड़ देंगे। तो एक बार इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। जो यूनिट नंबर फोर है इसमें थोड़े से ज़्यादा टॉपिक दिए हुए हैं। तो the classroom practice and possibility, classroom में किस तरह के अभ्यास करवाए जाएं और किस तरह की संभावनाएं उसमें बनती है पॉसिबिलिटी के रूप में, तो इन बिंदुओं पर यहाँ इस यूनिट में टॉपिक दिए हुए हैं, जिसमें कि अगर बड़े प्रश्न की हम बात करें तो perspectives on reading and writing, पढ़ने और लिखने पे इसके जो प्रोस्पेक्टिव्स हैं वो Prevalent language teaching practice and approaches and their critic connection between classroom instruction and theory. तो ये जो पहले दो बिंदु हैं इनके आधार पर एक जो बड़ा प्रश्न है वो बनता है। उसके बाद में जो आगे के दो बिंदु हैं जिसमें कि connection between classroom instruction and theory, role of literacy in language learning, तो यहाँ एक जो है वो बड़ा प्रश्न बनता है। ठीक इसी तरह learners activity role in understanding literacy literature, तो इस पर बिंदु को भी कभी कभार ऊपर वाले बिंदु के साथ जोड़ दिया जाता है। इन दोनों ही बिंदु को using children literacy literature across curriculum, इन दोनों बिंदुओं को ऊपर के बड़े प्रश्न के साथ जोड़ करके एक जो बड़ा प्रश्न है वो कभी कभार बना दिया जाता है। और अगर तीसरा प्रश्न हम देखें तो इस तीसरे प्रश्न में classroom practice in context of social justice, gender difference, individual difference and inclusive environment, तो इन बिंदुओं को देख करके भी एक जो बड़ा प्रश्न है वो बना दिया जाता है। हम इस वीडियो में आपको ये नहीं बता रहे कि सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा, बल्कि आपको एक आइडिया दिया जा रहा है कि कम से कम आपको पाठ्यक्रम जो है वो इस रूप में इतना इतना याद कर लेना चाहिए, क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं कि वो उन अनावश्यक बिंदुओं को पढ़ लेते हैं जो कि एक तरह से फाइनल एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं होते। अगर आपको सिलेबस नहीं मिल रहा है या सिलेबस में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, वहाँ से संपर्क कर सकते हैं। इससे संबंधित हमारे जो प्रश्न है वो आपकी हर संभव सहायता करने का प्रयास करेंगे। अगर आपको सिलेबस की कॉपी नहीं मिल रही है तो आप C D L U dot A C dot in से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमें व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट करेंगे तो आपको सिलेबस की कॉपी जो है वो सेंड कर दी जाएगी। अगर आप इस व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करते हैं तो आपको बीएड के सिलेबस की कॉपी या लास्ट ईयर के जो Question Paper हैं उनकी कॉपी आपको पीडीएफ फॉर्म में भेजी जा सकती है। इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद में जब आप बिल्कुल एंड में आते हैं तो आप लास्ट में जा कर के पूरी वीडियो एक बार ध्यानपूर्वक देखें, सिलेबस की कॉपी अपने पास रखें और जो जो टॉपिक आपको जिस रूप में बताए जा रहे हैं उनको उसी रूप में आप अंडरलाइन कर लें, या आपके पास जो बुक है उस पर आप इन चीज़ों को टिक मार्क कर लें। कभी भी जो बुक हैं खासकर कॉलेज लाइब्रेरी से ली हुई उन पे आप पेन का प्रयोग न करें, बल्कि पेंसिल का प्रयोग करें, ताकि बाद में अगर कोई दूसरा स्टूडेंट उस बुक को पढ़ता है तो वो उन्हें साफ़ कर सकता है। तो इस चैनल के बिल्कुल लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जब आप शाह मोर पे क्लिक करेंगे तो वहाँ आपको हमारी जो बाकी की वीडियो हैं उनके लिंक दिए हुए हैं, जैसे B.Ed syllabus के बारे में, Question Paper के बारे में, micro teaching, simulated mega lesson, school teaching practice, BEd first paper first, तो इस तरह ये छः पेपर और उसके बाद में फिर बीएड सेकेंड ईयर के पेपर। तो करीबन अब तक तेरह वीडियो तैयार की जा चुकी हैं। अगर आप में आप बीएड फर्स्ट या सेकंड ईयर के हैं तो अपनी सुविधा के अनुसार, अपनी ज़रूरत के अनुसार इनमें से जो भी वीडियो आपने देखनी है उस टॉपिक के सामने जो हाइपर लिंक है वहाँ क्लिक करेंगे तो वो वीडियो स्वतः ही चलनी शुरू हो जाएगी। धन्यवाद।